हाय डियर स्टूडेंट, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करते हैं आपके अपने इस video में। और आज की इस video में हम डिस्कस करने वाले हैं तीन ऐसे पॉइंट जो कि सेल के बारे में हैं। पहली बात तो सेल का जो Internal resistance होता है यानी आंतरिक प्रतिरोध होता है, इसके बारे में हम लोग जानेंगे। और वो Internal resistance किन किन बातों पे डिपेंड करता है ये भी जानेंगे। और उसी के साथ साथ सेल का जो tarminal potential difference होता है यानी tarminalvibhvantr होता है वो भी जानेंगे। यानी हम आज हम तीन बातों को जानेंगे। तो सबसे पहली बात क्या है यहाँ पर, सेल का आंतरिक प्रतिरोध यानी internal resistance of a cell की बात हमको करनी है। अगर हम बात करें एक सेल की तो सेल क्या है, एक अगर बीकर ले लेते हैं हम, बीकर में इस तरीके से ये डायग्राम बनाते हुए आपका क्या है, यहाँ पे दो इलेक्ट्रोड हम ले लेते हैं। एक इलेक्ट्रोड आपका पॉजिटिव चार्ज वाला हो जाए, दूसरा इलेक्ट्रोड आपका नेगेटिव चार्ज वाला हो जाए। तो दो इलेक्ट्रोडों को लेते हुए क्या कर दिया गया, इसमें कोई विद्युत अपघट्य पदार्थ डाल करके एक सेल का निर्माण किया गया, एक सेल को बनाया गया। और इस सेल का ये प्लस का टर्मिनल है और ये माइनस का टर्मिनल है। और इसको क्या करते हैं, एक वायर के थ्रू हम लोग कनेक्ट करते हैं। जब हमको सर्किट कंप्लीट करना होता है, परिपथ को पूर्ण करना होता है, तब की बात की जाती है, तब उसको पूरा कर दिया जाता है वायर को कनेक्ट करके। अगर हम बात करें एक वायर का, तार का, चालक तार का, तो क्या उसके पास रेजिस्टेंस होता है? तो हाँ बिल्कुल होता है, क्योंकि हम ये जानते हैं पहले से भी जितने भी ओमीय वायर होते हैं या चालक तार होते हैं जो ओम के नियम का पालन करते हैं, उन सभी के पास क्या होता है, एक रेजिस्टेंस आर होता है। अगर ये क्या है, एक वायर है, इस वायर में इलेक्ट्रॉन क्या, कौन वाले, मुक्त इलेक्ट्रॉन है। और मुक्त इलेक्ट्रॉन क्या होते हैं, भागना शुरू करते हैं। अभी तो क्या है, उसमें ताप को पा करके ये लोग रैंडमली भाग रहे होंगे। जब इसको किसी एक सेल से कनेक्ट कर दिया जाता है तो ये किसी पर्टिकुलर डायरेक्शन में भागना शुरू करते हैं, प्लस टर्मिनल की तरफ सब इलेक्ट्रॉन भागना शुरू करते हैं। लेकिन यहाँ पर क्या होता है, वो इलेक्ट्रॉन इन परमाणुओं से कहीं ना कहीं क्या होते हैं, टकराते रहते हैं, अपनी ऊर्जा को लॉस करते रहते हैं। और इनकी जो ऊर्जा क्षय होती है उसमें ऊर्जा के रूप में यहाँ पर हमको मिलता है। यानी इस इलेक्ट्रॉन के मार्ग में कहीं ना कहीं कोई ना कोई अवरोध उत्पन्न होता है, जिसके वजह से क्या होता है, वहाँ पर प्रतिरोध होता है किसी भी चालक तार में, चाहे वो कोई भी चालक तार हो, उन चालक तार के पास क्या होता है, अपना खुद का एक रेजिस्टेंस होता है, प्रतिरोध होता है। ठीक है, उसी तरीके से हम बात करने वाले हैं किसी सेल की। यहाँ पे सेल में देख रहे होंगे दो टर्मिनल, एक प्लस का और एक माइनस का। इन दोनों टर्मिनलों को क्या कर दिया गया, इलेक्ट्रोडों को मिला करके एक किसी विद्युत अपघट्य के जलीय विलयन में डुबा करके सेल तैयार कर लिया गया। अब जब सेल तैयार कर लिया गया तो इसमें दो प्रकार के आयन होंगे। ए अगर आपका ए बी कोई विद्युत अपघट्य पदार्थ है तो ये क्या होता है, टूट जाता है, ए प्लस और बी माइनस के फॉर्म में। तो ये जो प्लस का टर्मिनल यानी इसके अंदर ए प्लस और बी माइनस दो तरीके के आयन पूरे पूरे इस सोल्यूशन में विद्यमान होंगे। तो प्लस का टर्मिनल क्या होता है, ये जो प्लस टर्मिनल है उस प्लस टर्मिनल की तरफ ये जो बी माइनस है वो इधर भागना शुरू करता है और ये जो ए प्लस वाला वो नेगेटिव टर्मिनल की तरफ भागना शुरू करता है। लेकिन क्या होता है ना, यहाँ पे ये लोग आपस में ही टकराते रहते हैं, जिसके वजह से इनकी एनर्जी जो होती है वो कहीं ना कहीं लॉस होती होगी, जिसके वजह से यहाँ पर सेल के अंदर यानी यहाँ पर भी करंट फ्लो होता होगा इन आयन की वजह से। जब किसी लिक्विड बैटरी की बात करते हैं तो उसके अंदर जो धारा प्रवाहित होता है उसमें केवल और केवल इन आयनों की वजह से होता है, प्लस और माइनस के जो आयन होते हैं उनकी वजह से धारा प्रवाहित होती है। तो ये क्या होते हैं, आयन आपस में भी कहीं ना कहीं टकराते रहते होंगे, या फिर यहाँ पे जल में घोला गया तो जल के परमाणुओं से टकराते होंगे, उनके आयनों से टकराते होंगे, जिसकी वजह से इनकी एनर्जी क्या होती है, लॉस होने लगती है। यही वजह है कि जब बैटरी अथवा सेल को हम लगातार यूज करते हैं तो वो क्या होता है, गर्म होने लगता है। तो इसके अंदर क्या हो गया, एक Internal resistance हमको मिलता है। आप क्या करते हैं, यहाँ पे इस वायर के केस में एक बल्ब वगैरह कनेक्ट करके जला रहे हो, यूज कर रहे हो, तो ये आयन लगातार भाग रहे होते हैं और भागने के चक्कर में ही अपनी एनर्जी क्या होती है, एक दूसरे से टकरा करके लॉस करते रहते हैं। अगर ये टकराते न तो इनके अंदर Internal resistance यानी आंतरिक प्रतिरोध कभी नहीं आता। यानी ये बात तो कंफर्म हो गया कि सेल के अंदर क्या होता है, एक Internal resistance होता है, जिसको हम लोग स्मॉल are से डिनोट करते हैं, जिसका भी मात्रक जो यूनिट होता है वो क्या होता है, ओम होता है। ठीक है, ये भी एक प्रकार की कौन सी राशि है, स्केलर क्वांटिटी है, वेक्टर क्वांटिटी नहीं होती। ठीक है, अब आगे बात कर लें कि किसी सर्किट डायग्राम में जब इसको हम लोग रिप्रेजेंट करते हैं Internal resistance को, तो किस तरीके से रिप्रेजेंट करते हैं। देखिए यहाँ पर एक सेल हमने बनाया, इस सेल के साथ क्या कर दिया, इस तरीके के डायग्राम को अगर हमने रिप्रेजेंट कर दिया तो ये क्या हो जाता है, यहाँ पे Internal resistance आर हो जाता है। ठीक, अब इस तरीके से कहीं भी आपको डायग्राम देखने को मिल जाए तो समझ जाइएगा कि वहाँ वो एक सेल होगा, उस सेल के अंदर ये क्या है कि Internal resistance स्मॉल आर। ज़्यादातर न्यूमेरिकल प्रॉब्लम में आर की वैल्यू दिया जाता है, नहीं तो कभी-कभी इसमें क्या होता है पूछ लिया जाता है कि आर की वैल्यू क्या होगा। ठीक है, अब Internal resistance अगर कंप्लीट होता है तो Internal resistance किन किन बातों पर निर्भर करता है, यानी सेल के आंतरिक प्रतिरोध को प्रभावित करने वाले कारक कौन-कौन से हैं, factor affecting internal resistance of a cell की अगर हम बात करें तो वो Internal resistance आर किन किन बातों पे डिपेंड करता है। पहली बात अगर हम बताएं तो यहाँ पे Internal resistance, ये जो विद्युत अपघट्य पदार्थ ए बी अगर घोला गया था तो जितनी मात्रा में, अगर अधिक मात्रा में घोलेंगे तो यहाँ पे जो सोल्यूशन तैयार होगा वो क्या होगा, एक कंसंट्रेट सोल्यूशन तैयार होगा। कंसंट्रेट यानी क्या होगा, ज़्यादा गाढ़ा होगा। जब ज़्यादा गाढ़ा हो गया तो यहाँ पे क्या होगा, इन आयन को भागने में क्या होगी, प्रॉब्लम क्रिएट हो जाएगी, जिसके वजह से अगर सांद्रता अगर अधिक है तो यहाँ पर Internal resistance का मान क्या होगा, अधिक होगा, यानी कंसंट्रेशन के क्या होता होगा, ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता होगा। इस यहाँ पे विद्युत अपघट्य पदार्थ के जलीय विलयन की अगर सांद्रता अधिक है तो Internal resistance का मान भी क्या होगा, अधिक होगा। दूसरी बात अगर कर लें तो यहाँ पर इन इलेक्ट्रोडों के बीच में, यानी एक आपका इलेक्ट्रोड ये हो गया, दूसरा इलेक्ट्रोड ये हो गया, यानी प्लस और माइनस जो इलेक्ट्रोड होंगे उन इलेक्ट्रोडों के जो बीच की दूरी होगी, अगर वो दूरी यहाँ पे क्या हो, एल हो, जितनी ज़्यादा अधिक दूरी होगी उतना ही वहाँ पे Internal resistance का मान अधिक होगा। यानी यहाँ आर की वैल्यू डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू होगा क्या चीज़, लेंथ एल के। आप यही समझ लीजिए कि अगर ये इलेक्ट्रोड के बीच की दूरी ज़्यादा होगी तो आयंस को ज़्यादा दूर भागना पड़ेगा, और ज़्यादा दूर भागने का मतलब क्या होगा, उनके पास ज़्यादा एनर्जी होनी चाहिए, तो कहीं ना कहीं वो भागने के वजह से भी एनर्जी क्या करते हैं, लॉस करते हैं, जिसके वजह से यहाँ पे Internal resistance का मान क्या होगा, बढ़ जाएगा। तीसरी बात अगर हम कर लें तो यहाँ पर जितना पोर्शन इलेक्ट्रोड का क्या हो रहा है, इस जलीय सोल्यूशन में डूबा हुआ है, ठीक है, अगर इसका cross sectional area, sorry area total कितना हो, कैपिटल ए हो, तो Internal resistance हमेशा उस एरिया के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है। आप ये समझ लीजिए कि ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में अगर वो डूबा हुआ है तो एरिया का मान क्या होगा, तब ज़्यादा होगा। ये दोनों इलेक्ट्रोडों के लिए है, मिला जुला करके कैपिटल ए हमने लिखा। अगर ज़्यादा मात्रा में यहाँ पे इलेक्ट्रोड उस सोल्यूशन में डूबा हुआ है तो Internal resistance का मान क्या होगा, कम होगा, क्योंकि ये क्या है, एक दूसरे के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है। और इन्वर्सली प्रोपोर्शनल के केस में क्या होता है, अगर एरिया अधिक है तो Internal resistance का मान क्या होगा, कम होगा, और अगर एरिया कम है तो Internal resistance का मान क्या होगा, अधिक होगा। नेक्स्ट पॉइंट की अगर हम बात कर लें, यहाँ पर Internal resistance अब किन बातों पे डिपेंड करता है, तो बता दें यहाँ पे Internal resistance का जो वैल्यू होगा वो इस इलेक्ट्रोलाइट के ऊपर डिपेंड करता है, यानी यहाँ पे विद्युत अपघट्य पदार्थ के नेचर के ऊपर डिपेंड करता है। वो जैसे सभी विद्युत अपघट्य पदार्थ एक जैसे नेचर वाले नहीं होते, कोई होता है जो बहुत जल्दी से आयनित हो जाता है, टूट जाता है, ए प्लस बी माइनस ज़्यादा मात्रा में बनाता है, ठीक है, तो कोई होता है कम मात्रा में टूटता है। उसी के साथ साथ अगर बताएं तो यहाँ पर जो लगातार हम कई दिनों तक इस सेल को इस्तेमाल करते हैं तो ये आयन इसी के ऊपर क्या होते हैं, चिपकते रहते हैं, एक लेयर बना लेते हैं, परत बना लेते हैं, जिसके वजह से भी Internal resistance का मान क्या होगा, अधिक हो जाएगा, बढ़ जाएगा। और अगर पांचवें पॉइंट की हम बात करें तो वो होता है टेम्परेचर, ताप। Internal resistance जो होता है वहाँ पर टेम्परेचर के ये इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है। अगर बता दें तो ताप अगर बढ़ता है तो इनकी श्यानता क्या होती है, घट जाती है, यानी इसका गाढ़ापन क्या होगा, थोड़ा सा कम हो जाएगा, यानी वो डाइल्यूट हो जाएगा।
और डाइल्यूट अगर हो जाता है तो आयंस को भागने में क्या होगी, बहुत ही आसानी होगी, जिसकी वजह से Internal resistance का मान क्या होगा, घटेगा। ताप बढ़ाएंगे तो Internal resistance का मान क्या होगा, घटेगा। यानी अगर सेल हम इस्तेमाल कर रहे होते हैं और वो गर्म होता है तो इसकी मतलब, इसका मतलब ये हुआ कि उसका जो एफिशिएंसी होगी सेल की वो क्या होगी, इंक्रीज कर जाएगी, फायदेमंद होगा। यानी हम ये जान चुके हैं कि जब भी आप सेल को इस्तेमाल करें तो Internal resistance का मान क्या होना चाहिए, कम से कम होना चाहिए, तब वो हमारे लिए सेल क्या होगा, फायदेमंद होगा, नहीं तो नहीं होगा। अब लास्ट पॉइंट है सेल का tarminalvibhvantr क्या होता है या फिर terminal potential difference of a cell क्या होता है। अगर यहाँ पे हम बता दें तो वही सेल है अपने पास, दो टर्मिनल है, एक प्लस का टर्मिनल है और दूसरा माइनस का टर्मिनल है। तो एकांक कूलाम आवेश बात करनी है यहाँ पर, कितने कूलाम आवेश की, एकांक कूलाम आवेश की। चलिए एक न्यू डायग्राम ले लेते हैं हम। यहाँ पर क्या है, एक रेजिस्टेंस हो गया कैपिटल आर का, इसको हमने क्या कर दिया, एक सेल से कनेक्ट कर दिया। चलिए Internal resistance को भी ले लिया, स्विच को ले लिया, यहाँ पे हम स्विच को ऑन कर देते हैं, स्मॉल are हो गया, ये प्लस और ये माइनस। करंट इस डायरेक्शन से इस डायरेक्शन में फ्लो होना शुरू हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि इसके अपोजिट डायरेक्शन में कौन चल रहा होगा, इलेक्ट्रॉन चल रहे होंगे, बिल्कुल, ठीक है, ये इलेक्ट्रॉन का डायरेक्शन हो गया। अब यहीं से हम बात करेंगे, यदि एकांक कूलाम आवेश एक बिंदु, एक टर्मिनल से दूसरे टर्मिनल तक, देख लीजिए यहां से नहीं, ये बाहर बाहर से बात करेंगे हम, यदि एकांक कूलाम या फिर एक कूलाम आवेश निगेटिव टर्मिनल से निकल करके पॉजिटिव टर्मिनल तक पहुंच जाते हैं तो सेल द्वारा जितनी ऊर्जा वहां पे आवश्यक होता है वो ऊर्जा क्या कहलाएगा, यहाँ पर इन दो टर्मिनल के बीच में क्या चीज, tarminal potential difference या फिर tarminalvibhvantr कहलाता है। अगर वो विभवांतर V है तो V is equal to W by क्या हो जाएगा, Q हो जाएगा। यहीं से कहते हैं एकांक कूलाम आवेश को एक टर्मिनल से दूसरे टर्मिनल तक, लेकिन बाह्य परिपथ में बाहर बाहर से एकांक कूलाम आवेश को एक टर्मिनल से दूसरे टर्मिनल तक पहुंचने के लिए आवश्यक ऊर्जा की मात्रा जो सेल के द्वारा प्राप्त होती है क्या कहलाता है, tarminalvibhvantr कहलाता है। V is equal to W by Q होता है। जब इसको इस्तेमाल इस तरीके से करते हैं तो V is equal to I R भी इस्तेमाल कर सकते हैं और is equal to W by Q। अब इस पर भी आधारित क्या हो सकता है, न्यूमेरिकल प्रॉब्लम आपका बन सकता है। इस तरीके से आज जितना भी टॉपिक हमने तीन टॉपिक कवर किया जो कि क्या है आपके एग्जाम व्यू के लिए इंपॉर्टेंट है, और इसी के साथ साथ आपके जो वाइवा बनते हैं physics में वो इस तरीके से इंपॉर्टेंट होता है। तो जरूर इस टॉपिक को तैयार करें। मिलते हैं, तब तक के लिए दीजिए।